नमस्ते, मैं Srilatha, chief dietitian Medicover hospitals Madhapur. आज हम diabetes diet के बारे में बताएंगे आपको। ये ऐसा चीज़ है कि दाल्स हर कोई ले सकते हैं। अभी दाल लेने से आपका diabetes बढ़ेगा, कम होएगा, इसका कोई चिंता ही नहीं है। हमारे इंडियन डाइट्स में है जो प्रोटीन कंजम्पशन है वो बहुत कम है। जैसे आप जब अब्रॉड में देखते हो, मिडल ईस्ट या कुछ भी, आप चाइना देख लीजिए, रूस देख लीजिए या अमेरिका, हर तरफ के वर्ल्ड डिफरेंट देशों में सब लोग हर दिन मटन, चिकन, फिश ऐसे खाते हैं। भारतीय जो है वो लगभग वेजिटेरियन डाइट फॉलो करते हैं, ज़्यादातर ज़्यादा तो हफ्ते में एक या दो बार लेते हैं, वो भी एक बार या दो बार लेते हैं। तो दूसरे देशों से हम लोग जब कंपेयर करते हैं, हमारा प्रोटीन कंजम्पशन काफ़ी कम है और हम लोगों का कार्बोहाइड्रेट जो है वो ज़्यादा लेते हैं। मान लीजिए चार रोटी, तीन रोटी या इतना बड़ा वाटी में चावल लेते हैं या उसके साथ सब्जी लेते हैं, तो हमारे डाइट में प्रोटीन की बहुत कमी रह जाती है। इसलिए हम लोगों को सेशाइटी माने वो पेट जो है वो फुला हुआ नहीं दिखता, माने अपना भूख भूख जो है वो कम नहीं होता। इसीलिए हम लोग चावल ज़्यादा खाते हैं। कभी रसम चावल खा लेते हैं, कभी चांच के साथ चावल खा लेते हैं, कभी पींच के साथ चावल खा लेते हैं, तो बहुत ज़्यादा खाते हैं। जब आप अच्छा गाढ़ा सा दाल लेंगे या राजमा चावल लेंगे तो आपका एक सेशाइटी, पेट भरा हुआ लगता है, आपका भूख कम हो जाता है। जब आपके डाइट में अच्छा प्रोटीन रहेगा तो आपका सेशाइटी फीलिंग अच्छा रहेगा। दाल जो है वो सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, चाहे वो diabetic है, नॉन diabetic है, कुछ भी बीमारी हो, दाल बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। ये दाल जो है इसमें आपको अच्छा सा प्रोटीन मिल जाएगा। तो थोड़े दाल में एक टाइप के अमाइनो एसिड रहते हैं, थोड़े दाल में दूसरे तरह के अमाइनो एसिड रहते हैं। आपको बैलेंस करना है हर दाल का। मान लीजिए सुबह में आप इडली डोसा ऐसे लेते हैं तो आपको उड़द दाल आ जाएगा। दोपहर में आप सांभर या पालक की दाल या माट की दाल लेते तो तुअर की दाल आ जाएगा आपको। शायद आप रात में कुछ और रोटी के साथ बेसन कुछ ऐसे बना लेते हैं तो आपका चना दाल आ जाता है। तो आप दिन भर में ऐसे दाल्स को रोटेट करना चाहिए, नहीं तो आप मूंग, साबित मूंग का स्प्राउट्स भी कर सकते हैं या राजमा रोटी के साथ खा सकते हैं। तो आपका जो अमाइनो एसिड का बैलेंस है वो ठीक तरफ से हो जाता है। जैसे दाल्स में थोड़ा बहुत अमाइनो एसिड का इम्बैलेंस रहता है, जो एक दाल में जो अमाइनो एसिड रहता है दूसरे दाल में नहीं रहता है, इसीलिए ये लो बायोलॉजिकल वैल्यू प्रोटीन बोलते हैं। तो हम लोग जब सबको मिक्स करके दाल पंचमेला बनाते हैं।
या दाल को फाइव टाइप्स ऑफ दाल मिला के उसका वड़ा बनाते हैं थोड़े सीजन में। सो, ऐसे चीज़ करने से आपका जो अमाइनो एसिड प्रोफाइल है वो ठीक हो जाएगा। तो जब diabetes से सफ़र करते हैं तो आप सीरियल या मिलेट को कंपेयर करने से दाल का कार्बोहाइड्रेट काफ़ी कम रहता है, तो दाल ले सकते हैं। मान लीजिए आप अगर तीन रोटी खाते हैं एक वाटी दाल के साथ, आप ऐसे कर सकते हैं वन एंड हाफ रोटी लेके वन एंड हाफ कटोरी दाल लेंगे तो आपका जो कार्बोहाइड्रेट कंटेंट जो रोटी से आ रहा है या कैलोरी कंटेंट वो काफ़ी कम हो जाता है। आपका दाल से जो प्रोटीन आता है वो बहुत बढ़ेगा और आपका जो कार्बोहाइड्रेट है वो थोड़ा कम रहेगा। तो ऐसे बैलेंस करने में आपका ब्लड शुगर्स कंट्रोल रहेगा और आपका वजन भी बहुत जल्दी घट जाएगा। तो diabetes लोगों के लिए कौन सा दाल अच्छा है? सारे दाल तो ऐसे भी अच्छे होते हैं, मगर आपका प्रेपरेशन क्या है ये ध्यान में रखना चाहिए। जैसे आप सुबह में इडली डोसा लेते हैं तो साबित छिलके वाला उड़द लेने की कोशिश करेंगे तो आज जो फाइबर है आपका diabetes को कंट्रोल में रखेगा। जैसे आप चटनी लेते हैं तो आप फुटाना दाल की चटनी ले सकते हैं या साबित उड़द दाल की चटनी ले सकते हैं, जिसको जिंजर चटनी बोलते हैं, वो वाला ले सकते हैं, या आप सांबार ले सकते हैं, ढेर सारा सब्जी डाल के इडली के साथ खाना है तो ऐसे वाला आपका प्रोटीन बैलेंस रहेगा और ग्लाइसेमिक कंट्रोल भी अच्छा रहेगा। दोपहर में आप ब्राउन राइस या वाइट राइस जो भी लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट कंट्रोल में रहना चाहिए। उसके साथ पत्ते वाला दाल ले सकते हैं या तरकारी वाला सांबार ले सकते हैं, या आप कुछ भी छोला मटर ऐसे कुछ भी खा सकते हैं। शाम में अंकुरित बीज लेंगे या दाल का सूप भी बना सकते हैं, या दाल को मैश करके कटलेट के जैसा स्टीम कुक भी कर सकते हैं। कौन सा भी रेसिपीज चूज कर सकते हैं आप। आपको डिनर में फिर आप दाल पराठा खा सकते हैं, माने गेहूं का आटा कम रहेगा और दाल स्टफिंग जो है वो ज़्यादा लेना चाहिए। अभी पीस विंटर में तो हम लोगों को बहुत सारा मटर आता है, मटर पीस, तो आप वो रोटी के अंदर स्टफ कर सकते हैं या कुछ भी सब्जी बनाते हैं। आप गोभी बनाते हैं तो उसमें दो तीन मुट्ठी का आप मटर डाल सकते हैं। कभी आप गाजर बनाते हैं तो उसमें भी आप पीस डाल सकते हैं या कुछ भी सब्जी डालते हैं। सब्जी का नाम की ज़रूरत नहीं है, वेजिटेबल आपका ग्रीन लीफी वेजिटेबल भी, भी आप मुट्ठी भर का मटर डाल सकते हैं। इससे आपको अच्छा सा प्रोटीन आएगा। पी प्रोटीन सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। यह आपके गुर्दों के लिए, आपके diabetes कंट्रोल के लिए इतने सारे स्टडीज और रिसर्च हो रहे हैं अभी, pea protein is really good. तो आप ऐसा बैलेंस कर सकते हैं। जिनको बहुत सारा भूख लगता है, तो ऐसे लोग क्या कर सकते हैं, चना या राजमा उसको उबाल के खा सकते हैं, या कुछ पॉपर के चीज़ लेके उसमें पॉप करके भी वो बटानी के जैसा खा सकते हैं। नहीं तो मूंग दाल का सूप, चना दाल का सूप या कुछ भी तुअर दाल का सूप ऐसे भी बना सकते हैं। तो आप दो तीन दाल डाल के उबाल के उसमें थोड़ा सब्जी भी डाल के ले सकते हैं, तो दाल विथ वेजिटेबल सूप भी हो जाएगा। तो दाल से आपका diabetes बहुत अच्छा कंट्रोल में रहेगा, आपका वेट भी कंट्रोल में रहेगा और कॉन्स्टिपेशन जैसे प्रॉब्लम्स भी आपको रिलीव होंगे। दाल से आपका जो ब्लड एल्कलिनिटी है वो मेंटेन करेगा। diabetes पेशेंट्स को दाल एक अच्छा चीज़ होता है, तो हर दिन हर मील में इंक्लूड करेंगे तो सेहत के लिए बहुत अच्छा है।